आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Gayatri Raj kitchen में। तो चलिए दोस्तों, आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी सब्जी भिंडी और टमाटर की, जो हम सभी को बहुत पसंद है। तो bhindi ki sabji बनाने के लिए हमें सबसे पहले तो भिंडी चाहिए और इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। काटने के बाद एक कढ़ाई में तेल डाल देंगे गर्म होने के लिए। तेल थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे, भिंडी के लिए हमें तेल ज़्यादा चाहिए रहता है। और उसके बाद तेल गर्म हो जाए तो इसमें 1 चम्मच जितना मेथी के दाने, सरसों के दाने डाल देंगे। जब ये अच्छे से चटकने लग जाए उसके बाद इसमें 2 से 3 मीडियम साइज़ के प्याज ले लेंगे और उसे भी काट के डाल देंगे। मैंने बड़े बड़े पीसों में काटे हैं प्याज को, तो आप चाहें तो आप छोटे छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं। प्याज जब पक जाए उसके बाद इसमें कटे हुए भिंडी को डाल देंगे और भिंडी को भी साथ में अच्छे से चला लेंगे और भून लेंगे। भिंडी को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए हम इसे ढक के पकाएंगे, जिससे भिंडी जल्दी से पक जाए और मुलायम हो जाए। तो ढक देते हैं 2 मिनट के लिए। 2 मिनट हो चुका है, देख लेते हैं। देखिए भिंडी अभी पका नहीं है अच्छे से, तो इसे अच्छे से और जल्दी पकाने के लिए हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे और इसमें थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और चला लेंगे। नमक डालने से सब्जी जल्दी पक जाएगी और नमक डालने से ये जल्दी से पक तो जाता है भिंडी, मगर चिपकने लग जाता है, इसलिए इसमें हम हल्दी का पाउडर डाल देते हैं। साथ ही साथ इसमें मिर्च पाउडर डाल देते हैं और धनिया पाउडर। आप सभी ने देखे होंगे कि मेरे वीडियो में अधिकतर मैं इन 3 मसालों का ही इस्तेमाल करती हूँ, ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं करती मैं। तो देखिए भिंडी अच्छे से मसालों के साथ मिक्स हो चुका है। तब इसमें टमाटर डालेंगे। तो टमाटर करें, देखिए भिंडी अच्छे से पक चुका है और गल भी चुका है। तो हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे। तो टमाटर का पेस्ट बनाने के लिए हम 2 से 3 मीडियम साइज़ के या 4 भी टमाटर ले सकते हैं और इसे मिक्सी में पीस लिए हैं हमने और इसका पेस्ट अच्छे से बना लिए हैं और भिंडी में डाल दिए हैं।
और इसे अच्छे से पका लेंगे जब तक टमाटर अच्छे से पक ना जाए और कलर ना छोड़ दे। टमाटर का कलर आने तक हम इसे पकाना है, तो इसीलिए हम इसे ढक दिए हैं। देखिए टमाटर का कलर अभी भी नहीं आया है। अब देखते हैं टमाटर का कलर अच्छे से आ चुका है। देखिए, और भिंडी और टमाटर की सब्जी अब करीब करीब रेडी है। तो चलिए अब इसे परोसते हैं। तो एक बाउल में निकाल लेते हैं परोसने के लिए। आप सभी को भिंडी और टमाटर की सब्जी बहुत टेस्टी लगेगा, आप ज़रूर बना के देखिएगा एक बार। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। देखिए, देखने में इतना टेस्टी लगता है और खाने में तो चटपटा लगता है। तो आप भी ज़रूर बना के देखिएगा। धन्यवाद।